अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज है छुट्टी का दिन और बहुत ही रिलैक्स है क्योंकि बच्चों ने स्कूल भी नहीं जाना और आराम से नाश्ता करेंगे। नौ बजे हैं, आज halwa puri खाने का मूड हो रहा था तो वही लेने जा रहे हैं। वैसे तो हम लोग छुट्टी वाले दिन भी साढ़े आठ नौ बजे तक घर में नाश्ता करके फ़ारिग हो जाते हैं क्योंकि बच्चों को वही आदत है सुबह जल्दी उठने की, तो फिर उसी टाइम पे नाश्ता कर लेते हैं। और मौसम आप देखें, यहाँ पे तो नक्शा जो है वो बिल्कुल साफ़ है, पीछे की तरफ बहुत दूर दूर धुंध महसूस हो रही है। तो fresco की आज हम लोग halwa puri खाएंगे। तो हम लोग पहले वैसे जमील स्वीट की भी कभी कभी लेते थे, लेकिन जब से fresco उस करीब को लिया तो उसी की halwa puri खाने का ज़्यादा मज़ा आता है। ये डीएचए का व्यू आप बाहर से देख सकते हैं, सारा कितना खूबसूरत लग रहा है। सुबह सुबह ट्रैफिक भी इतनी ज़्यादा नहीं होती। हर वीकेंड पे तो halwa puri का नाश्ता नहीं किया जा सकता क्योंकि बहुत ही हैवी होती है और इतनी ज़्यादा इतने ऑयली भी होती है, तो आपकी सेहत के लिए भी नहीं अच्छी कि आप इतने कम वक्फे के बाद हर वीकेंड पे आप halwa puri का नाश्ता करें। तो थोड़े अरसे बाद दिल चाहता है तो मज़ा भी ऐसे ही आता है कि आप थोड़े ज़्यादा अरसे बाद एक चीज़ खाएँ तो वो आपको ज़्यादा मज़ा देती है। तो fresco हम लोग पहुंच गए थे, तो ऑर्डर हमने कर लिया था पूरियों का, जितनी हमने पूरियाँ लेनी थी। तो जैसे ही कोई ऑर्डर आता है उसी वक्त ये गरम गरम बना के देते हैं। पहले इन्होंने बना के रखे होते हैं। अभी आपके सामने ये देखें कितनी जल्दी जल्दी तीन से चार मिनट में ही इतने बहुत ही जल्दी पूरियाँ रेडी कर ली थी। वैसे fresco के जो छोले होते हैं उसमें कोफ्ते भी होते हैं और ख़ास तौर पर जो साथ प्याज़ों का अचार होता है वो खाने का बहुत ही मज़ा आता है। तो बहुत जल्दी जल्दी इन्होंने पूरियाँ बना ली थी, तो हमारा ऑर्डर बस जल्दी ही मिल गया था। तो अभी हम लोग वापस बस ले ली थी पूरियाँ और अब हम लोग घर की तरफ जा रहे थे। तो घर चलते हैं, नाश्ता करते हैं और फिर इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी मैंने लिया है इलेक्ट्रिक हीटर, तो उसके साथ उसका रिव्यू भी आपके साथ शेयर करूंगी क्योंकि आपको पता है आजकल गैस का कितना ज़्यादा इशू है। अगर आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो आपका हीटर के बगैर गुजारा नहीं है, आगे सर्दी और शदीद हो जाएगी तो फिर हीटर बहुत ज़रूरी है। तो गैस तो बिल्कुल आती नहीं है, इसीलिए अब बिजली का ही हीटर अरेंज किया था। तो मैंने कहा था मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने कहा आपके साथ भी रिव्यू शेयर करूँगी कि अगर आप भी लेना चाहते हैं तो किस तरह का लें। जी ये है छोले और इसमें कोफ्ते भी हैं, लेकिन इस बार हुआ ये कि छोले जो हैं इनके बहुत ही पतले लग रहे हैं। वैसे जब हमेशा जब भी हम लोग खाते हैं इनके छोले बहुत ही मज़ेदार होते हैं और इस बार लेकिन बहुत ही पतले छोले थे। अक्सर ही ऐसा होता है जब आप कोई चीज़ बहुत शौक़ से लेके आते हैं ना तो उस बार में वो वैसी नहीं निकलती जैसे आप पहले अक्सर खाते होते हैं। तो खैर छोलों का इस बार इतना मज़ा नहीं आया क्योंकि पतले छोले थे और चाय नाश्ते में चाय के बगैर मुझे नाश्ते का बिल्कुल मज़ा नहीं आता। तो ये इलेक्ट्रिक हीटर है जो मैंने लिया था, मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करती हूँ। ये टू थाउजेंड तक का मुझे मिला था और ये बिजली भी इतनी ही लेता है जितना हम एक फ़ैन चलाते हैं तो बिजली खर्च होती है उतनी ये बिजली लेता है। बिजली ज़्यादा का भी कोई इशू नहीं है, रीज़नेबल भी है। तो अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको भी दिखाते हैं कि किस तरह ये वर्क करता है। निकालते हैं उसको बॉक्स से।
बहुत ही लाइट वेट है, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। आप जस्ट इसको एक अपनी फिंगर से भी उठा सकते हैं, बहुत ही हल्का है, इसका वज़न बहुत ही हल्का है, उठाने में बहुत ही ईजी है। ये देखें, बिल्कुल जस्ट मैंने एक फिंगर से उठाया हुआ है, बहुत ही लाइट वेट भी है। तो चला के भी आपको दिखाती हूँ कि किस तरह ये काम करता है। तार इसकी इतनी है, जैसे कोई हीटर का आप पाइप लगाते हैं तो उसको थोड़ा आगे कर सकते हैं। तो स्विच में मैंने तार लगा ली थी। ये देखें, इसका ये बटन है, नीचे की तरफ मैंने ऑन किया है तो इसका जो लो हीट वाला मोड है वो ऑन हो गया है। ये देख सकते हैं, आपको ऊपर से दिखाती हूँ मैं। इतना लो हीट वाला मोड ऑन कर सकते हैं और इसमें अगर आपको ज़्यादा सर्दी लग रही है तो उसको तेज़ भी कर सकते हैं। ये इसका जो बटन है, जब हम उसको ऊपर की तरफ करेंगे तो उफ, बहुत तेज़ हीट है इसकी। फुल जैसे हीटर आप जलाते हैं तेज़, उस तरह की तेज़ हीट आ रही है। आपको हाथ से मैं भी करके देख दिखाती हूँ। ये देखें, हाथ मैंने आगे किया है तो हीट इसकी हाथों पे फील हो रही होगी, अच्छी खासी हीट है। तो तेज़ वाला तो फ़िलहाल बहुत मुझे तेज़ लग रहा था, वापस मैंने नीचे लो वाले मोड पे कर दिया था। तो बहुत ही अच्छा है इस्तेमाल में और बहुत ही फ़ायदा देगा अगर आपकी गैस नहीं आती। तो फिर दोपहर के टाइम पे मैंने सोचा था कि क्या बनाऊँ, क्योंकि शाम को हमारा कुछ स्पेशल का प्लान था। तो मैंने कहा दोपहर को सैंडविच बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह भी halwa puri खाई थी कि दोपहर या असर के टाइम पे दिल करे तो हल्का फुल्का कुछ हो। तो फिर मैंने सैंडविच बनाने का सोच लिया। आलू मैंने अच्छी तरह धो लिए थे और छील लिए थे और फिर काट लिए थे। मैं हमेशा जब भी आलूओं को बॉयल करती हूँ उसको छील कर काट कर बॉयल करती हूँ, क्योंकि अक्सर लोग होते हैं वो छिलकों के साथ बॉयल कर लेते हैं, उसके बाद ठंडा होने पर अगर मैश करें वो अच्छी तरह मैश नहीं होते। लेकिन मुझे जो आलू हैं जब वो उसमें मोटे मोटे आए ना, मुझे अच्छे नहीं लगते। तो मैं कहती हूँ बहुत ही फ़ाइन मैश हुए हों, तो जब भी मैं बॉयल करती हूँ इतना कटे हुए तो उसको गरम गरम को मैश कर लेती हूँ। उससे आपका जो कबाब आप बनाएँ या बेशक आलू आलू वाले समोसों के लिए आप बना रहे हो बैटर, बहुत मज़े का बैटर बनता है इस तरीके से। तो आलू मैंने गरम गरम ही बॉयल करके उसको गरम गरम मैश कर लिया था। इसके बाद इसमें के लिए चिकन मैंने अलग से बॉयल किया था। चिकन अच्छा जब भी मैं बॉयल करती हूँ ना, उसमें नमक और काली मिर्च डालकर उसका जो पानी होता है ना, आखिर में ड्राई कर लेती हूँ, ताकि जितना भी उसका फ्लेवर है यखनी का और नमक और काली मिर्च का वो उसी में रह जाए। तो साथ मैंने चाय भी रखी हुई थी। आपको पता है किचन में जब आप काम कर रहे हो तो एक के साथ सौ काम और भी होते हैं। तो चाय का भी टाइम हो गया था बारह बजे की, तो मैंने साथ चाय रख दी थी, चाय बना दी थी। तो वापस सैंडविच की तरफ आती हूँ। चिकन मैंने अलग से बॉयल करके उसको श्रेड कर लिया था और इसमें मिक्स करके पहले इन दोनों को मैं अच्छी तरह से मिक्स करके इनके बाद मसाले डालूँगी। आप देखिएगा कि इसका बहुत ही फाइन बैटर इसका रेडी होता है। ये देखें, अभी मैं आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। चिकन को मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया था। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट डाले थे, लेकिन इससे सैंडविच बहुत ही मज़े के बनते हैं। मैंने चार से पाँच बस मसाले डाले थे, नमक डाला था इसमें, मैंने थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डाला था और खटाई पाउडर। खटाई पाउडर मुझे बहुत पसंद है, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। खटाई पाउडर डाला था, कुटी हुई लाल मिर्च डाली थी और चाट मसाला डाला था। बस ये सिंपल से इंग्रेडिएंट डाल के मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था उसको।
अच्छा, मैं जब भी सैंडविच बनाती हूँ मैं इसी तरह करती हूँ कि चार या पाँच पीस एक साथ रख लेती हूँ तो बहुत जल्दी जल्दी आपका बैटर लगता जाता है। एक ही दफ़ा पीसेस रख के उस पर बैटर लगा लिया और उसके ऊपर दूसरे पीसेस रख दिए, तो एक एक पे लगाते रहें। इस तरह आपका टाइम भी बहुत लगता है। इस तरह एक साथ में रख लिया तो बैटर बहुत ही आसानी से जल्दी जल्दी लगता जाता है और आपके सैंडविच बहुत ही जल्दी रेडी हो जाते हैं। अच्छा, सारे सैंडविच मैंने तैयार कर लिए थे। वैसे अगर आप बेकरी वाली जो मिल्की ब्रेड होती है ना, उसके सैंडविच बनाए, उसका फ्लेवर जो है वो बहुत ही मज़ेदार होता है। ये बैटर बचा था, इसका मैंने बाद में एक आलू वाला पराठा बनाया था। बेशक नेक्स्ट डे पे आप बना लें, बहुत ही मज़े का बनता है। अगर आपका भी बैटर बच जाता है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सैंडविच मेकर मैंने पहले से गर्म कर लिया था और जल्दी जल्दी रख के बस सैंडविच बना लिए थे। तो शाम का हमारा था स्पेशल प्लान। एक दिन हमने ट्राई किए थे chapli kabab, बहुत ही मज़े के लगे थे। तो फिर हमने डिसाइड किया था कि रात को वही chapli kabab खा लेंगे और साथ में biryani ले लेंगे। तो वीकेंड पे आपका दिल चाहता है छुट्टी हो तो बहुत ही अच्छी अच्छी कभी कभी दिल चाहता है कि कोई ना कोई मज़े की चीज़ इंजॉय करें। तो शाम का स्पेशल प्लान हमने रखा था, तो आपको भी साथ ले जाएंगे कि कहाँ के chapli kabab बहुत ही मज़े के मिलते हैं। अगर आप लोग islamabad रहते हैं तो ज़वाल से पहले ये रेस्टोरेंट आता है, अगर आप भी ट्राई करना चाहते हैं तो ट्राई कर सकते हैं। लेकिन इस बार हमारे साथ हुआ क्या, अक्सर ही मेरे साथ यही होता है कि एक चीज़ हमने ट्राई किया बहुत ही मज़े की लगती है, इसके बाद स्पेशल जब आप किसी दिन प्लान बनाकर वो चीज़ खाने जाते हैं ना तो ज़रूर कुछ ना कुछ गलत होता है, और यही कुछ आज हमारे साथ भी हुआ। तो chapli kabab लेने जा रहे हैं तो बाकी इसकी स्टोरी आपको बताते हैं कि क्या हुआ। तो गीगा मॉल का भी ये खूबसूरत सा व्यू देखते जाएं। ये इनका डीएचए के गेट के ऊपर ये स्काई का स्काई वॉक ब्रिज बन रहा है जो दी मॉल और गीगा मॉल दोनों को कनेक्ट भी करेगा कि अगर आप एक मॉल में जाते हैं तो आप दूसरे मॉल में भी फिर सकते हैं। तो वीकेंड पे तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा रश होता है और लोग बहुत ज़्यादा आउटिंग के लिए यहाँ पे आते हैं। तो हम लोग पहुँचने वाले थे रेस्टोरेंट, हम लोग पहुँच गए थे chapli kabab लेने के लिए। जी ये रेस्टोरेंट है बहुत ही अच्छा, खूब लाइटें लगाई हुई हैं इन्होंने। तो ये यहाँ पे साथ ये बन्नू बीफ पुलाव भी मिलता है और शनवारी रेस्टोरेंट है। यहाँ से हमने chapli kabab ऑर्डर किए थे। तो टाइम तो काफ़ी लगा था उन्होंने ऑर्डर पूरा करने में, chapli kabab का रश काफ़ी ज़्यादा था, पंद्रह से बीस मिनट लग गए थे। तो chapli kabab हमने ले लिए हैं और अब हम लोग जाने biryani लेने। आपको पता है घर में आप कितनी अच्छी biryani क्यों ना बना लें, लेकिन बाज़ार की मसालेदार biryani खाने का मज़ा ही और है। तो biryani लेंगे, घर जाके सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगी। लेकिन एक चीज़ का अभी तक मैंने आपको नहीं बताया, आखिर में उसको भी दिखा आपके साथ शेयर करूंगी और उसका रिव्यू भी आपको बताऊंगी। इसलिए वीडियो छोड़कर आपने कहीं नहीं जाना। और अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया, आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो biryani लेने हम लोग पहुंच चुके थे, biryani का ऑर्डर कर दिया था। biryani तो जल्दी मिल गई थी क्योंकि वो तो ज़ाहिर रेडी होती है, तो वो फ़ौरन बॉक्सेस में डाल के फ़ौरन हैंड हैंड ओवर कर देते हैं।
तो बस biryani मिल गई थी और हम लोग वापस जा रहे थे। यहाँ पे मेन जीटी रोड पर बहुत ही थोड़ा रश था और जब हम लोग टर्न पर पहुँचे थे तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जाम भी था। तो चीज़ बेशक नज़दीक में मिलती हो, लेकिन अगर आप ट्रैफिक जाम में फंस जाएँ तो फिर आपको टाइम लग ही जाता है। तो कम अज़ कम आधा घंटा लग गया था हम लोगों को ये सारी चीज़ें लेते। तो यहाँ पे थोड़ा आगे आए तो यहाँ पे फिर थोड़ा ट्रैफिक जाम था, तो बस शुक्र है फाइव मिनट में ट्रैफिक खुल गई थी। शुक्र है ट्रैफिक जल्दी खुल गई थी तो घर हम लोग पहुँच गए थे। तो biryani आपको दिखाती हूँ, biryani इनकी है, हमें बहुत ही मुझे मज़े की लगती है यहाँ की biryani. तो स्पाइसी भी होती है थोड़ी, लेकिन खाने का बहुत ही मज़ा आता है। अलग ही फ्लेवर है इसका, जो चिकन है वो भी अलग से रोस्ट हुई लगती है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये biryani थी और इसके बाद जो हमने chapli kabab लिए हैं वो chapli kabab भी आपको दिखाती हूँ। हुआ ये था कि जब हमने उस दिन chapli kabab ट्राई किए थे तो बहुत ही मज़ेदार था, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। और एक बार जो हमने chapli kabab लिए उसकी लुक आपको दिखाती हूँ और जो मैंने पहले लिए थे उसकी भी मेरे पास वीडियो थी तो मैं आपको उसकी भी लुक दिखाती हूँ कि क्या डिफरेंस हुआ। तो chapli kabab आपको खोल के दिखाती हूँ, ये देख लें। इस बार जो इन्होंने हमें दिए, ये जो आपको नीचे वीडियो में नज़र आ रहा है पहले दिए थे और इस बार जो दिए, इस बार बहुत जले हुए chapli kabab दिए थे और बिल्कुल मज़ा नहीं आया। अब आप प्लेट में मैंने निकाला, आप देख लें, जो पहले वाला था इतना सॉफ्ट और इतना अच्छा था। तो ये मैंने dinner करने के लिए जब अपना निकाला है तो ऊपर से बहुत ही जले हुए कबाब थे और बाकायदा जले हुए का फ्लेवर भी आ रहा था। और जो मैंने पहले जब ये देखें, जो वीडियो में मैंने नीचे शेयर किया, पहले जो मैंने खाए थे बहुत ही मज़ेदार chapli kabab थे। चलें, बस लक थी, जो था नसीब में मिल गया। और आखिर में मैं आपके साथ शेयर करूँगी, मैंने खाई थी बंगाली ras malai. तो मैंने इसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ सुनी थी, ईमान ढाका स्वीट से ये मिलती है, तो ये लेकर आए थे हम लोग। तो पैकिंग इसकी बहुत ही खूबसूरत थी, प्राइस भी इसकी मुझे रीज़नेबल लगी। वैसे मैंने <clears throat> पहले खाई थी fresco की ras malai, तो fresco की ras malai थी वो बहुत ही महंगी मुझे पड़ी थी, तो ये रीज़नेबल थी। ये एक हांडी जो है ये थ्री फिफ्टी की थी और इसमें तीन थे ras malai के, तो ये मुझे रीज़नेबल भी लगी थी। तो मुझे मैंने इसकी तारीफ़ भी बहुत सुनी, तो मैंने कहा आज ज़रूर ट्राई करती हूँ, मुझे बहुत पसंद है ras malai. तो इसका प्लास्टिक मैंने उतारा है, इसका दूध का जो देख कर मज़ा ही आ गया। वैसे देखने में इतने मज़े की लग रही है, तो खा कर भी आपको दिखाती हूँ कि कितनी, बताती हूँ कि किस तरह का इसका टेस्ट है। तो ये देखें, निकाल के दिखाती हूँ, ये देखें कितना मज़े का है ये। तो इसको तोड़ा है मैंने चम्मच से, बहुत सॉफ्ट है, बहुत ही सॉफ्ट है। तो ट्राई करके देखने लगी हूँ फ़र्स्ट टाइम, मैं भी आपके साथ शेयर करती हूँ कि इसका कैसे जायका कैसा है, खा के देखती हूँ।
हम्म, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। चले आज की ये चीज़ तो अच्छी निकल आई है। <laughs> वैसे कबाब का भी जितना मज़ा, जितने शौक़ से मैं कबाब लिए थे ना, वो मज़ा ही नहीं आया खाने में। तो ras malai तो बहुत ही मज़े की थी। तो ras malai के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी, अगर अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो ले लें, रीज़नेबल भी और खाने का बहुत मज़ा भी आता है, फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा है। तो उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह के ऑनेस्ट रिव्यू देखने के लिए और मज़ेदार से vlog देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। allah हाफिज़।